Hello everyone, very warm welcome to my channel Learning with Komal. तो आज की इस वीडियो में लेकर आए हैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक financial management का, जिसमें हम capital budgeting techniques स्टडी करने जा रहे हैं with their examples, practical questions के साथ मैं इसको एक्सप्लेन करूंगी आज की इस वीडियो में। आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होगी और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको सिंपल वे में इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करा दूं। और चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। और हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि आप जो है टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर टू गिवन है। सेवन मार्क्स का हमसे पूछा गया था कि कैपिटल बजटिंग की मेन टेक्निक्स कौन-कौन सी हैं, और साथ में हमको इसी पे एक प्रैक्टिकल न्यूमेरिकल क्वेश्चन गिवन है। तो बात करेंगे सबसे पहले टेक्निक्स की। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि कैपिटल बजटिंग के डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स होती हैं। दो टाइप के यहाँ पे बताए गए। पहला ट्रेडिशनल मेथड, जिसको हम नॉन डिस्काउंट मेथड भी बोलते हैं। दूसरा मेथड है हमारा डिस्काउंटेड कैश फ्लो मेथड। तो बात करेंगे इनकी टेक्निक्स की। तो ट्रेडिशनल में हमारे दो टाइप के आते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, एक चार्ट के फॉर्म में हमको यहाँ पे गिवन है। ट्रेडिशनल में हमारे paybackperiod और average rate of return. Discounted cash flow में आपके तीन टाइप के आते हैं, net present value, profitability index और IRR यानी कि इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न। तो average rate of return को ARR बोलते हैं हम और इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न को IRR बोलते हैं, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। एंड uh, सबसे पहले हम ट्रेडिशनल की बात करेंगे यानी कि नॉन डिस्काउंट्स की, एंड then हम इस पे आएंगे। ऑल राइट, बात कर लेते हैं सबसे पहले ट्रेडिशनल की। तो traditional method rely on non discounted criteria. इसका मतलब ये होता है कि ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर नहीं करता है, ठीक है, मनी की टाइम वैल्यू जो है उसको ये कंसीडर नहीं करता है। तो नंबर वन इसकी जो टेक्निक आती है वो आती है payback period. Payback period को स्टडी करेंगे। paybackperiod मैं आपको ऑलरेडी पहले पढ़ा चुकी हूँ, बट क्योंकि अब हमारा ये क्वेश्चन आ गया तो हम इसमें भी आपको ये एक्सप्लेन करेंगे। paybackperiod एक वो टाइम होता है, देखो आपने किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाया इनिशियल वे में, जितना भी आपका कैश आउटफ्लो हुआ, मतलब आपने उस प्रोजेक्ट में जितना भी पैसा इन्वेस्ट करा, आप ये देखते हो paybackperiod method में कि कितने टाइम पीरियड के अंदर अंदर हमारा जो वो इनिशियल कैश आउटफ्लो है वो हम रिकवर कर लेंगे।
तो payback पीरियड वो टाइम पीरियड होता है जिसमें हम इनिशियल जो हमने अमाउंट इन्वेस्ट करी है, इनिशियल हमारा जो कैश आउटफ्लो हुआ है, उसको हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हम रिकवर कर लेंगे उस टाइम पीरियड तक। ठीक है, from the cash inflow generated by the investment. Obviously आप किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हो तो आप यही सोच के लगाओगे ना कि हमको यहाँ से बेनिफिट भी होगा, हमको कैश वापस भी आएगा। ऑल राइट, तो इनफ्लो जो भी होगा तो कितना टाइम पीरियड तक आप उस पैसे को रिकवर कर लेते हो, ये payback पीरियड आपको बताता है। तो ये जो है सिंपल इन्वेस्टमेंट अप्रेजल टेक्निक है जिसमें आप बेसिकली अपने capital budgeting technique में यूज़ करते हो, देखते हो किसी भी प्रोजेक्ट में कि भाई इतने टाइम पीरियड तक तो हमारा ये पैसा वापस आ जाएगा, उसके बाद का जो भी होगा वो हमारी कमाई होगी, अर्निंग होगी, right. Pay back period of a project depend on, अब ये जो है किस पे डिपेंड करता है, cash flow period from the project is even और अनइवन पर। तो बात कर लेते हैं अब इसको हम कैसे कंप्यूट करते हैं अलग-अलग सिचुएशंस में, तो देख लेते हैं। <coughs> देखो यहाँ पे हमको सबसे पहले दो बातें बोली गई हैं कि payback पीरियड की कंप्यूटेशन जो है वो दो डिफरेंट सिचुएशंस में होती हैं। पहली when annual inflow are equal, दूसरी when annual cash inflow are in unequal. Okay, तो अब इक्वल का मतलब क्या कि जितना भी एनुअल इनफ्लो है वो इक्वल है, किसके इक्वल? देखो when the cash flow, when the cash flow being generated by a proposal are equal per time period. कहने का मतलब है कि जब हमारा जो कैश फ्लो है वो जनरेट होगा, जो भी हमारा प्रपोजल है, यानी कि जिसमें भी हम प्रोजेक्ट में हम पैसा लगाने वाले हैं, are equal per time period. कहने का मतलब है कि cash flow are in the form of an equity, the pay back period is calculated as follow. तो बेसिकली इक्वल की सिचुएशन में आप किस तरीके से अपने payback पीरियड को कैलकुलेट करोगे, जो भी आप पैसा लगा रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आपने लगाया दस लाख रुपए, ठीक है, ऑल राइट, ये दस लाख रुपए आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है और बेसिकली कैश इनफ्लो पर पीरियड यानी कि, कि एक साल में अगर आप कैलकुलेट कर रहे हो तो वट एवर जो भी अमाउंट होगी। देखो यहाँ पे हमें इसका एग्जाम्पल भी गिवन है कि कंपनी सी जो है वो प्लानिंग कर रही है कि वो एक प्रोजेक्ट पे जो है एक सौ पाँच रुपये, एक सौ पाँच करोड़ रुपए लगाएगी, इन्वेस्टमेंट करेगी, और जो वो प्रोजेक्ट है ना वो पच्चीस करोड़ रुपए देगा हर साल सात सालों के लिए। <coughs> ओके, तो अब एनुअल का मतलब एक साल में आपको कितने रुपए मिलेंगे? एक साल में आपको 25 करोड़ रुपए मिलेंगे। आप लगा कितने रहे हो? आप 105 करोड़ रुपए लगा रहे हो। तो जब आप इसको डिवाइड कर लोगे तो आपको पता लग जाएगा कि सा-, 4 साल 2 महीने में जो है हमारी पूरे 105 करोड़ हम कवर कर लेंगे। ठीक है, 25 को अगर आप 4 साल से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका 100 आ जाएगा, राइट। 100 करोड़ यहाँ आप 4 सालों में आपने कवर कर लिए, और बाकी के जो ये 105 है इन द सेंस कि आपका, अ, जो भी, अ, बचेगा 5 करोड़, वो आप जो है, अ, इसमें 2 महीने में या व्हाटएवर इसमें हम कवर कर लेंगे 4.2 ईयर्स में। तो ये आप एक कैलकुलेटर लेके ही जाओगे, आप कैलकुलेट कर लेना सिंपली, 105 को, अ, 25 से डिवाइड कर लेना, ठीक है। तो ये हमारा आएगा 4 और 50 आता है 2 पे, तो 4.2 आपका paybackperiod आ जाएगा। ऑल राइट, तो इस तरीके से व्हेन, तो जब आपका इनफ्लो जो है वो इक्वल होगा तब आप ये वाली टेक्निक यूज़ करेंगे। अब हम बात करें कि अनइक्वल होगा, अनइक्वल की बात की गई है, ठीक है, अनइक्वल की बात की गई है तो when the annual cash inflow are unequal, यानी कि in case the cash inflow from the proposal are not in annuity form. Annuity का फॉर्म का मतलब ये होता है कि हम, ऐसा नहीं है कि आपको साल के बाद ही पैसा मिलेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इस वाले में क्या था, आपको साल के बाद पैसा मिल रहा है कि हर साल हर साल हर साल इतना मिलेगा। इसमें ऐसा नहीं है, एन्युटी फॉर्म नहीं है, यानी कि आपको हर साल नहीं मिलेगा, आपको एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद मिल सकता है। वो 2 साल भी हो सकता है, वो 3 साल भी हो सकता है, वो कुछ महीने भी हो सकते हैं। यहाँ पे एन्युटी नहीं है, मतलब यानी कि पूरा साल नहीं है। तो अब इस केस में क्या होगा, जो क्यूमुलेटिव कैश इनफ्लो है आर यूज्ड, उसको हम क्यूमुलेटिव का मतलब होता है कि बेसिकली आप जोड़ रहे हो, ठीक है, और cash inflow are use to compute the paybackperiod. अभी हम इसको भी एक एग्जाम्पल से समझेंगे, तब आपको और ज़्यादा क्लैरिटी होगी इस पॉइंट के बारे में। तो देखो यहाँ पे आप paybackperiod कैसे कैलकुलेट करते हो, A plus B divided by C. देखो ए से क्या है, ए से है is the last period with a negative cash flow. Negative cash flow का ये मतलब होता है कि आपने अभी लगाया लगाया है, ठीक है, आपको वापस कुछ नहीं आया। और बी जो है वो basically is the absolute value और सी जो है वो टोटल कैश फ्लो है। चलिए इसको हम थोड़ा एग्जाम्पल के थ्रू, अ, समझते हैं। देखो यहाँ पे हमको एग्जाम्पल गिवन है कि एक प्रपोजल है जिसमें 18,500 रुपये आप लगाओगे और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कैश इनफ्लो जो है वो कभी तो 8,000 होगा, कभी तो 6,000 होगा। देखो अनइक्वल की बात हो रही है ना, पहले वाला केस क्या था, इक्वल। इक्वल का मतलब आपको हर साल 25 25 25 करोड़ मिल रहा था, वो इक्वल था। यहाँ पे अनइक्वल है। अनइक्वल का मतलब कि कभी आपको 8,000 मिलेंगे, कभी 6,000 मिलेंगे, कभी 4 मिलेंगे, कभी 2 मिलेंगे, कभी 2 मिलेंगे, ठीक है, नेक्स्ट 5 सालों तक के लिए। <clears throat> तो यहाँ पे अनइक्वल डेटा है, अनइक्वल फॉर्म में आपको रिटर्न्स आ रहे हैं।
तो इस अकॉर्डिंग आप कैसे अपना payback period कैलकुलेट करोगे वो हम समझते हैं, क्योंकि हम टोटल कितना लगा रहे हैं, अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये लगा रहे हैं जी, और हमें तो payback period निकालना है। पे बैक का मतलब कि भाई जितना हम लगा रहे हैं वो कितने टाइम तक वापस आ जाएगा, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो देखो वही, अब यहाँ पे सबसे पहला साल आपको आठ हज़ार रुपये मिला, छः, दूसरे साल छः हज़ार मिले, चार हज़ार मिले, दो हज़ार मिले, इक्वल नहीं है, अनइक्वल फॉर्म में मिल रहे हैं। पहले में आठ मिले तो आठ आ गए, फिर दूसरे में छः मिले यानी कि चौदह कंप्लीट हो गए, फिर चार मिले तो अट्ठारह। सी एफ का मतलब आप जोड़ रहे हो इनको, ठीक है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी इसको हम बोलते हैं। उसके बाद टू थाउजेंड जोड़े तो बीस हज़ार आपके आ गए। तो बेसिकली, बेसिकली आपके यहाँ देखें तो हम अठारह हज़ार तो आपके पूरे हो ही गए हैं, बचे कितने, पाँच सौ रुपये बचे, राइट, पाँच सौ रुपये बचे, तो पाँच सौ रुपये यहाँ से आ जाएंगे चौथे साल में। बट अभी हमें payback period कैलकुलेट करना है तो हम क्या करेंगे, पहले तीन साल में तो हमारा अठारह हज़ार कवर हो ही जाएगा, तो तीन साल तो ये हो गए आपके। बाकी पाँच सौ रुपये की बात करें तो हम ये देखेंगे कि चौथे साल पे हमको मिल कितना रहा है, चौथे साल पे हमको दो हज़ार रुपये मिल रहे हैं। हमें कितने कैलकुलेट करना है, लेकिन हमें तो पाँच सौ रुपये, हमें तो ये देखना है कि पाँच सौ रुपये कितने तक आ जाएंगे, कितने टाइम पीरियड तक। तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, और फोर को जब आप उससे करोगे हंड्रेड से तो पच्चीस आंसर आ जाएगा, यानी कि वन बाय फोर को आप हंड्रेड से करोगे तो ये आपका आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, यानी कि बेसिकली थ्री पॉइंट ट्वेंटी फाइव, यानी कि तीन महीने, बारह <clears throat> को उससे करोगे तो तीन मंथ का बेसिकली आ जाएगा आपका। आप इतना भी लिख दोगे ना आपका आंसर करेक्ट है, ठीक है। ये अगर, अगर आपको कंफ्यूजन हो रही होगी तो इसको छोड़ दो, ठीक है। क्लियर, आपको ये निकालना है बेसिकली, तो थ्री पॉइंट ट्वेंटी फाइव ईयर आपका payback पीरियड आ जाएगा। ऑल राइट, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब कुछ हमें एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस गिवन है, अ, payback पीरियड की, तो वो हम पढ़ लेते हैं। देखो क्या गिवन है कि payback पीरियड जो है वो is compared with some predetermined target period. Okay, ठीक है जी। If the payback period is more than the target period, target period मतलब समझ रहे हो कि आप एक टारगेट लेके चल रहे हो कि हम यहाँ इतने साल तक जो है अपनी अमाउंट को कवर कर लेंगे, ये आपका टारगेट पीरियड हो गया। तो अगर payback पीरियड अपने टारगेट पीरियड से ज़्यादा चला गया है ना, कि टारगेट आपने ये सोचा कि हम ना तीन साल में कवर कर लेंगे जी, लेकिन एक्चुअल में payback पीरियड क्या बता रहा है कि आप तीन साल में नहीं कवर कर पाओगे, आप चार साल में कवर कर पाओगे, तो आप उस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दोगे। क्यों? क्योंकि हम तो ये सोच के चल रहे हैं, हमारा टारगेट ये है कि हमको दो या तीन साल में या व्हाटएवर पैसा चाहिए, बट आप जब कैलकुलेट कर रहे हो अपना paybackperiod, निकल करके ये आ रहा है कि आप जो है सिर्फ और सिर्फ चार सालों में ही अपनी उस इनिशियल अमाउंट को कवर रिकवर कर पाओगे। तो इस सिचुएशन में आपका paybackperiod ज़्यादा हो गया और आपका टारगेट पीरियड कम हो गया, तो इसमें आप रिजेक्ट कर दोगे। क्यों? क्योंकि आप तो ये सोच के चल रहे हो कि हमें तीन साल में कवर कर लेने हैं अपने पैसे, पर paybackperiod निकालने के बाद हमें पता चल रहा है कि चार साल लग रहे हैं, तो हम उस प्रपोजल को, उस प्रोजेक्ट को हम पैसा नहीं लगाएंगे, रिजेक्ट कर देंगे। यही अगर बात करें, अ, कि paybackperiod अगर आपके टारगेट पीरियड से भी कम है तो आप उस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेते हो, यानी कि आप सोच के चल रहे हो कि हमको तीन साल में यहाँ से पैसा मिल जाएगा, बट paybackperiod आपको ये बता रहा है कि आप ढाई साल में ही रिकवर कर लोगे, तो ये प्रोजेक्ट अच्छा है, इसका मतलब इसको आप प्रायोरिटी दोगे, इसको आप रैंक फर्स्ट दोगे, क्योंकि आपके पास भाई नंबर ऑफ प्रोजेक्ट बहुत सारे हैं, अल्टरनेटिव्स बहुत मौजूद है, आपके पास पैसा तो है, प्रोजेक्ट भी बहुत सारे हैं, तो आपको सोच समझ के पैसा लगाना है कि आप कहाँ लगाओगे। यही पढ़ा था ना हमने लास्ट वीडियो में कि कैपिटल बजटिंग के जो डिसीजन होते हैं वो इरिवर्सिबल होते हैं। एक बार आपने पैसा लगा दिया, सब कुछ कर दिया, बाद में आप कुछ चेंज नहीं कर पाओगे जी, आपको प्रॉपर एनालिसिस करना है। चलिए एडवांटेजेस भी है भाई इसकी, कुछ एडवांटेजेस भी गिवन है और डिसएडवांटेज भी गिवन है। एडवांटेज वही है कि भाई सबसे सिंपल और इजी कॉन्सेप्ट है जी, इसको आप अप्लाई भी इजीली कर सकते हो। स्मॉल छोटी छोटी फर्म्स जो है वो जिनके पास लिमिटेड मैन पावर है, यानी कि कम लोग हैं काम करने के लिए, जिनके पास you know special skills भी नहीं है, तो वो ये वाली टेक्निक यूज़ कर सकती हैं। तो paybackperiod आपको इंडिकेशन देता है लिक्विडिटी की। लिक्विडिटी का मतलब क्या, कि आपके पास कैश कितना होना चाहिए। In case of a firm having liquidity problem, liquidity problem का मतलब ऐसी कंपनियां जिनके पास पैसों की कमी होती है, तो paybackperiod उनके लिए अच्छा मेथड है, क्योंकि paybackperiod से उनको एटलीस्ट ये मालूम रहेगा कि कितने टाइम पीरियड तक उनका कैश आउट इनफ्लो होगा, यानी कि पैसा वापस आ जाएगा। All right, okay. In broad sense अगर हम बात करें तो paybackperiod जो है वो, अ, डील करता है रिस्क के साथ भी। अ, शॉर्टर पे बैक, जितना ज़्यादा शॉर्टर होगा ना आपका paybackperiod, उतना कम रिस्की होगा, है ना भाई। जल्दी से जल्दी अगर आप रिकवर कर लोगे तो इसका मतलब वो बढ़िया चीज़ है। ऑल राइट, ऐसे ही लॉन्गर भी होता है, लॉन्गर जितना भी होगा तो वो थोड़ा ज़्यादा रिस्की होगा। तो ये तो थी इसकी एडवांटेज। बात करें डिसएडवांटेज की कि भाई इसकी कुछ हानियाँ भी हैं क्या, कि paybackperiod जो है वो पूरी तरीके से कैश इनफ्लो को इग्नोर कर देता है, which occur after the paybackperiod. कहने का मतलब है हमने देखा, अभी हमने पढ़ा था ना कि क्या पच्चीस पच्चीस करोड़ रुपए वाला जो केस था उसमें सात सालों तक पैसे आने हैं। हमने क्या निकाला, हमने ये निकाला भाई फोर पॉइंट टू ईयर्स तक जो है आपके जो आपने एक सौ पाँच करोड़ लगाए थे वो वापस आ जाएंगे। उसके बाद का क्या, ये paybackperiod का paybackperiod method नहीं देखता कि उसके बाद क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो ये इसकी डिसएडवांटेज है कि ये बाद वाले पीरियड में जो पैसा आ रहा है उसको इग्नोर कर देता है। नंबर टू बात करें, ये टाइमिंग ऑफ अकरेंस, इसको भी जो ज़्यादा इग्नोर कर देता है, भाई कितना टाइम लग रहा है या वॉट एवर।
हाँ वो ये भी दे इग्नोर कर देता है कि equal in money worth and ignore the time value of money को भी इग्नोर कर देता है। तो ये सब आप अपने डिसएडवांटेजेस में लिख देना। चलिए अब हम अपने दूसरे मेथड पे आ जाते हैं, दूसरी टेक्निक्स पे आ जाते हैं जो कि गिवन है average rate of return, जिसको हम ए आर आर बोलते हैं। तो आप याद रखना ट्रेडिशनल मेथड हमारे दो होते हैं, एक paybackperiod और एक ए आर आर यानी कि average rate of return. ये दोनों याद रखना और बाकी जो भी मेथड हो समझ जाओ कि वो वाले कौन से हैं, डिस्काउंटेड वाले हैं। ऑल राइट, तो ये दो मेथड याद रखेंगे। Average rate of return की बात करें तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, ARR may be defined as the annualized net income earned on the average fund invested in a project। मतलब आपका एवरेज फंड, ठीक है, नेट एनुअलाइज्ड नेट की भाई पूरे साल में आपने कितनी कमाई करी अपने एवरेज इन्वेस्टमेंट फंड पे, मतलब जितना भी आप लगा रहे हो उस प्रोजेक्ट में उसका एवरेज लोगे और उस पर देखोगे उस एवरेज पे आपने कितना कमाया एक साल में। Accounting rate of return is the ratio of estimated accounting profit. Estimated accounting profit का ये मतलब होता है कि आप कितना सोच के चल रहे हो कि आपको मुनाफा होगा, कितना आप अनुमान लगा के चल रहे हो, टू दी एवरेज इन्वेस्टमेंट, जो भी आपकी एवरेज इन्वेस्टमेंट है made in the project. Average हम पता है ना आप कैसे निकालते हो, लाइक आपने दस लाख रुपए लगाए या एक करोड़ लगाया मान लो, पाँच सालों के तक वो पीरियड है, तो आप उसका एवरेज निकालोगे पाँच से डिवाइड करके, वो एवरेज होता है। तो देखो अब स्टडी करते हैं थोड़ा सा इसको। कंप्यूटेशन आप कैसे करोगे, कैलकुलेशन कैसे करोगे, कुछ नहीं करना, इक्वल एनुअल प्रॉफिट्स लेने हैं, अनइक्वल जो लेने हैं प्रॉफिट, भाई किसी साल तो होगा भाई इक्वल इक्वल प्रॉफिट आ रहे हैं हर साल, कई में ऐसा भी केस होगा कि अनइक्वल आ रहे हैं, भाई इस साल हमने दो लाख कमाए, अगले साल हमने तीन लाख कमा लिए, तो अनइक्वल हो गया। इक्वल की बात, इक्वल होगा जब प्रॉफिट आपका, तो आप ये वाला मेथड इस्तेमाल करेंगे, यानी कि ये वाला फॉर्मूला आप लगाओगे। क्या लगाओगे, A R R is equal to annual profit divided by after tax. ये चीज़ ध्यान रखना, आफ्टर टैक्स लेना है आपको, एनुअल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो भी आपका आएगा, मतलब टैक्स पे करने के बाद, और अपोन में एवरेज इन्वेस्टमेंट जो भी थी और उसको आप मल्टीप्लाई कर दोगे हंड्रेड से, आपका आ जाएगा। अनइक्वल प्रॉफिट की बात कर लेते हैं अब जरा हम। अनइक्वल हमसे क्या बोल रहा है कि if the project is expected to generate unequal profits और अनइवन, मतलब अब आप जैसे मैंने आपको बताया कि अनइक्वल भी होता है ना कि भाई इस साल हमने इतना कमाया, अगले साल थोड़ा ज़्यादा कमा लिया, उससे अगले साल थोड़ा कम कमा लिया, तो ये अनइक्वल प्रॉफिट होता है। तो इस केस में आप क्या करोगे, इस केस में आपका जो फॉर्मूला रहेगा वो ये रहेगा, और अच्छा ये तो सेम ही हो गया है बिल्कुल, पढ़ लेते हैं एक बार इसके बारे में कि if the project is expected to generate unequal और तो ए आर आर जो है वो find out the average annual profit, मतलब यहाँ पे हम सिंपल अरिथमेटिक मीन निकालेंगे, सिंपल अरिथमेटिक मीन निकालेंगे। कोई नहीं, इसको अभी हम थोड़ा और एग्जाम्पल से ज़्यादा क्लैरिटी देंगे, अभी आप सिर्फ जस्ट एज ही पढ़ लो। In both the cases the average investment of the project which is used as the denominator of A R R formula. Okay, initial cost, installation expenses minus salvage value, number of years से हम ये डिवाइड करेंगे डेप्रिसिएशन की वैल्यू। मेन जो आपको याद रखना है, आ, देखो यहाँ पे दिया हुआ है, इसको स्टडी करते हैं। Rules for calculating average return, आप अलग अलग केसेस होते हैं आपको देखो तीन केसेस यहाँ पे डिफाइन किए गए हैं, मतलब जो अभी ऊपर लिखा हुआ था ना उसका पूरा ये निचोड़ है, तो इसको ध्यान से समझ लो, ऊपर वाला अपने आप समझ, समझ में आ जाएगा। देखो पहला केस ये है कि when profit after tax and depreciation are given, मतलब जब क्वेश्चन में आपको टैक्स के बाद वाला प्रॉफिट गिवन हो और आपको डेप्रीसिएशन गिवन हो। डेप्रीसिएशन आप समझते हो ना कि हमारी एसेट की वैल्यू जो है वो टाइम के साथ साथ डिक्रीज होती है, वो डेप्रीसिएशन होता है। तो जब गिवन हो तो average annual income after tax जो भी है वो लोगे एंड डेप्रीसिएशन लोगे और एवरेज इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दोगे। ऐसी एनुअल कैश इनफ्लो जब गिवन हो तो एवरेज कैश इनफ्लो से आप एनुअल डेप्रीसिएशन को माइनस कर दोगे। और जब आपको ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट को यूज़ करना है तो आपका average annual income after tax and depreciation और डिवाइडेड बाय हमारी ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट आ जाएगी। ऑल राइट, अगर इसका हमें एक क्वेश्चन गिवन हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आ, नहीं गिवन हमें। वैसे तो ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो अगर क्वेश्चन आते हैं ना वो बेसिकली यही आते हैं, net present value, P I, यानी कि दूसरे वाले जो हमारे मेथड है, इनकी आप सिर्फ थ्योरी थ्योरी भी कर लोगे तो मेरे हिसाब से इनफ है। बट फिर भी स्टिल जो है ए आर आर का क्वेश्चन अगर आ गया तो आपको करना पड़ सकता है। चलिए कोई नहीं, आप इसकी थ्योरी तो कर ही लीजिए एटलीस्ट अभी। The A R R calculated as above is compared with the pre specified rate of return. और अगर ए आर आर जो है अपने pre specified rate of return से ज़्यादा है तो आप अपने प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करोगे, अदरवाइज नहीं करोगे। देखो कहने का मतलब है, नाम से क्या पता चल रहा है, average rate of return कि प्री स्पेसिफाइड रेट की आपने जो सोचा कि हमको इतना परसेंट रिटर्न आएगा, ठीक है, जितना आप सोच के चल रहे हो उससे अगर ज़्यादा ही है तो आप उस प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लोगे, और अगर उससे कम है तो आप इसको रिजेक्ट कर दोगे। तो बेसिकली उसके बाद बात करेंगे इसकी एडवांटेजेस की, तो payback period की ही तरह ये जो हमारा मेथड ऑफ इन्वेस्टमेंट है ये इजी टू कैलकुलेट है, यानी कि आप इसको आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। ये प्रॉफिटेबिलिटी फैक्टर को रिकॉग्नाइज करता है, ये इसकी एडवांटेज है कि हमारे को कितना प्रॉफिट होगा। देखो दोनों मेथड अभी हमने पढ़े, पे बैक पढ़ा, ए आर आर पढ़ा। पे बैक में आप क्या कैलकुलेट करते हो, आप ना टाइम पीरियड कैलकुलेट करते हो, ठीक है, कि भाई कितने टाइम तक हमारी जो हम पैसा लगा रहे हैं वो रिकवर हो जाएगा। ए आर आर की बात करें, ए आर आर आपको ये बताता है कि आपको कितना रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा, rate of return, average rate of return कितना मिलेगा आप जो भी पैसा लगा रहे हो प्रोजेक्ट पे। तो यहाँ पे साफ साफ इस लाइन से हमको पता लग जाता है कि अगर ए आर आर जो भी आपने सोचा है कि मुझे मान लो इस प्रोजेक्ट में ना बीस परसेंट रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा, यानी कि इतना फ़ायदा मुझे मिलेगा मिलेगा, उससे अगर आपका ए आर आर ज़्यादा आ रहा है कैलकुलेट करने पर, तो आप उस प्रोजेक्ट को हंड्रेड परसेंट क्या करोगे, एक्सेप्ट करोगे। और वही अगर ए आर आर जो है एवरेज रेट ऑफ रिटर्न कम आ रहा है आपके प्री, प्री स्पेसिफाइड रेट से, यानी कि जो आप पहले से सोच के चल रहे हो उस रेट से भी कम आ रहा है, तो आप उस प्रोजेक्ट पे पैसा नहीं लगाओगे। क्लियर? डिसएडवांटेजेस की बात कर लेते हैं एक बारी कि ए आर आर मेथड की क्या डिसएडवांटेजेस हैं। चलिए, बेसिकली अभी हमारे ट्रेडिशनल मेथड्स चल रहे हैं, ध्यान रखना। डिसएडवांटेज की बात करें तो ये भी टाइम वैल्यू ऑफ मनी को इग्नोर कर देता है, और क्योंकि देखो ना टाइम के साथ साथ मनी की वैल्यू जो है ना वो चेंज होती है, ये बात आप भी जानते हो। लेकिन ये जो दोनों मेथड है ना ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी को टोटली इग्नोर करते हैं। ये ये नहीं देखते क्या महँगाई हो रही है, क्या ये हो रहा है, इनका कोई मतलब नहीं है, ये सिर्फ आपको अमाउंट बता देंगे, दैट्स इट, ऑल राइट। और suppose if we use A R R to compare two project, अगर हम ए आर आर यूज़ कर रहे हैं दो प्रोजेक्ट को कंपेयर करने के लिए हैविंग इक्वल इनिशियल इन्वेस्टमेंट, मतलब कि दो प्रोजेक्ट है आपके सामने, दोनों में आपको दस दस लाख रुपए लगाने हैं, ठीक है, तो इनकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट क्या हो गई, बराबर हो गई, बट आपके पास तो सिर्फ दस लाख रुपए हैं, या तो आप इसमें लगा सकते हो या आप इसमें लगा सकते हो। क्लियर? अब आप क्या करोगे, कंपैरिजन करोगे ना, तो प्रोजेक्ट जिसकी हाइयर एनुअल इनकम होएगी in the later years, later years मतलब बाद वाले सालों में ज़्यादा होगी, तो उसको आप हायर जो है रैंक दोगे, और जिसकी बिगनिंग में कह सकते हैं देन हाँ बिगनिंग में जिसकी कम है और लेटर ईयर्स में जिसकी ज़्यादा है उसको आप दोगे, even if the present value of income generated by later project is higher. देखो इस पॉइंट को दोबारा से समझते हैं एक बारी, थोड़ा कंफ्यूजन होगा। मैंने आपको बताया आपके सामने दो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट ए प्रोजेक्ट बी।
दोनों में दस दस लाख ही लग, लग रहे हैं इनिशियल इन्वेस्टमेंट। अब आपको क्या करना है, दोनों को कंपेयर करना है, प्रोजेक्ट ए को प्रोजेक्ट बी को आपको कंपेयर करना है। तो अब ए आर आर जब आप यूज कर रहे हो तो आप ये देखोगे the project which has higher income in the later year, later year मतलब बाद वाले सालों में, शुरुआत के नहीं, बाद वाले सालों में जिस प्रोजेक्ट में एनुअल इनकम ज़्यादा होएगी उसको आप हाई रैंक पे दोगे। मान लो ए वाले प्रोजेक्ट में ना स्टार्टिंग में तो इतना पैसा नहीं आ रहा, लेकिन बाद में ज़्यादा पैसा आएगा, तो इसको आप ऊपर रैंक दोगे बजाय कि बी के। बी क्या कह रहा है कि मेरे पास स्टार्टिंग में अच्छा पैसा आएगा, बाद में कम पैसा आएगा। ओके, तो अब even if the present value of the income generated by the later project is higher, कि, अ, भले ही जो है हमारी प्रेजेंट वैल्यू जो है लेटर प्रोजेक्ट वाले की हायर ही क्यों ना हो, लेटर प्रोजेक्ट मतलब बी की, ठीक है। तो बेसिकली ये इसकी डिसएडवांटेज है कि जो है, अ, इस तरीके से ये कंपैरिजन करता है और ये देखता है कि कौन पहले ज़्यादा कमा के देगा या कौन बाद में ज़्यादा कमा के देगा, वट एवर। सेकेंड देखते हैं, it can be calculated in different ways. A R R को आप का, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट वेज से कैलकुलेट कर सकते हो, तो इसीलिए इसमें कंसिस्टेंसी की प्रॉब्लम आती है। कंसिस्टेंसी का ये मतलब होता है कि ना जब किसी भी चीज़ को कैलकुलेट करने के ना बहुत सारे मेथड होते हैं ना, तब आप उसमें कंसिस्टेंसी नहीं देख पाते। जैसे कि हमने एक कंसिस्टेंसी से रिलेटेड एक पॉइंट पढ़ रखा है कि डेप्रीसिएशन के मेथड्स होते हैं बहुत सारे, लाइक हमारा सिंपल वाला मेथड भी होता है एक, और एक हमारा कौन सा होता है रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड। तो अगर आपको कंसिस्टेंसी लानी है तो आप एक ही मेथड अगर लगातार यूज़ करोगे तो ही आपकी कंसिस्टेंसी रहेगी। लेकिन क्या, क्योंकि ए आर आर के बहुत सारे मेथड होते हैं इसीलिए कंसिस्टेंसी की प्रॉब्लम आ जाती है, तो ये भी एक इसकी डिसएडवांटेज है। Third point, it uses accounting income rather than cash inflow information. तो average rate of return जो है वो इनकम, अकाउंटिंग इनकम को यूज करता है बजाय कि कैश इनफ्लो इंफॉर्मेशन को। तो इसीलिए it is not suitable for the project having high maintenance cost. तो इसीलिए ये उन प्रोजेक्ट्स के लिए सूटेबल नहीं है ये मेथड जिस प्रोजेक्ट में मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई है, क्योंकि their viability, uh, uh, viability also depend upon time cash inflow. तो बेसिकली ये इसकी डिसएडवांटेजेस थी। तो अभी हमारे दोनों ट्रेडिशनल कंप्लीट हो गए। अब हम बात कर लेते हैं अपने मॉडर्न मेथड्स की। तो क्या बोला गया मॉडर्न मेथड्स के बारे में वो देख लेते हैं। देखो मॉडर्न मेथड्स जो हैं वो बेसिकली हमारे कैलकुलेट करके यहाँ पे बताए गए हैं। ये हमारे मॉडर्न मेथड्स थे। एक बार चल लेते हैं अपने मॉडर्न मेथड्स की तरफ।
देखिए net present value, profitability index और इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, इन तीनों को समझेंगे अब, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा मेन है, बहुत ज़्यादा मेन मेथड्स हैं ये आपके, ये भी हैं बट ये भी है दोनों, तो ध्यान रखना है आपको, पांचों मेथड्स के ऊपर फोकस करना है। तो एक क्वेश्चन गिवन था प्रैक्टिकल, उसको स्टडी करेंगे, फिर इस चीज़ को हम समझ जाएंगे, ठीक है। <coughs> देखते हैं, देखो क्या बोला गया क्वेश्चन में। बी क्वेश्चन की स्टडी करेंगे अब हम। Management of a company has two alternative proposal. तो दो, दो प्रपोजल हैं आपके पास जिसमें आप पैसा लगा सकते हो। अब प्रोजेक्ट ए, एक प्रोजेक्ट ए है और एक प्रोजेक्ट बी है, ठीक है। दो अल्टरनेटिव है, पैसा आपके पास एक ही पे लगाने का है, तो अब आपको कंपैरिजन बेसिकली करना पड़ेगा कि कौन से प्रोजेक्ट में लगाने का हमारा फायदा है, और वो आप टेक्निक यूज करके करोगे ना। तो अब बोला गया प्रोजेक्ट ए में बारह लाख की कैपिटल लगेगी और प्रोजेक्ट बी में अट्ठारह लाख की कैपिटल लगेगी जी। Okay, both are estimated to generate cash flow for five years. दोनों ही, अ, जो है हमारे प्रोजेक्ट हैं, इसमें कैश फ्लो जनरेट होगा पाँच सालों के लिए। और बोला गया कि प्रोजेक्ट ए जो है आपको चार लाख रुपए एक साल के देगा और प्रोजेक्ट बी जो है वो पाँच लाख अस्सी हज़ार रुपये आपको साल के देगा। अब आपको ये भी ध्यान रखना है कि प्रोजेक्ट ए में बारह लाख लग रहे हैं तो वो चार लाख दे रहा है, और प्रोजेक्ट बी में अट्ठारह लग रहे हैं, उससे ज़्यादा ही लग रहा है छः लाख, तो वो आपको पाँच अस्सी दे रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, पर साल, पर ईयर। तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है हमारी वो दस परसेंट है, ठीक है। जो भी आपने जहाँ से भी ये इनिशियल इन्वेस्टमेंट करी है इस पे दस परसेंट आपको ब-, देना भी पड़ेगा जी। आप पैसा लगा रहे हो, पैसा आपने उधार का लिया हुआ है, उस उधार को आप चुका रहे हो दस परसेंट में, जो अभी हमने पढ़े थे इससे पहले कैपिटल बजटिंग, अ, जो हमने कॉस्ट ऑफ कैपिटल वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा था, तो ये ध्यान रखना। तो determine which of the two project should be selected. अब आपको ये डिटरमाइन करना है कि आपको दोनों में से किसको सिलेक्ट करना है, और वो आप कौन से बेसिस पे सिलेक्ट करोगे। आपको दो मेथड बता दिए गए कि इन दो मेथड को यूज करो और पता लगाओ कि कौन सा प्रोजेक्ट ए हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है या प्रोजेक्ट बी हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है। पहला net present value method, दूसरा profitability index method. I hope question बिल्कुल क्लियर है। अब हम अपने आंसर की तरफ चलते हैं।
तो ये हमारा आंसर है। देखिए हमें क्या गिवन है, कैश आउटफ्लो, मैंने कि जैसा कि आपको बताया प्रोजेक्ट ए में आपके 12 लाख लगेंगे और प्रोजेक्ट बी में आपके 18 लाख लगेंगे। 5 सालों में प्रोजेक्ट ए आपको हर साल 4 लाख रुपए दे रहा है और प्रोजेक्ट बी आपको 5,80,000 रुपए दे रहा है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल दोनों में बराबर है, यानी कि दस परसेंट, दस परसेंट आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल पड़ेगी। कॉस्ट ऑफ कैपिटल का बेसिकली यही मतलब है कि आपने जहाँ से भी पैसे का इंतजाम करा है, आप उन बंदों को इंटरेस्ट तो दोगे ना, उन बंदों को पैसा तो दोगे, चाहे आपने इक्विटी से जनरेट किया हो, चाहे आपने डिबेंचर से जनरेट किया हो, चाहे आपने बैंक से जनरेट किया हो, वट एवर, जहाँ से भी आप ये 12 और 18 लाख लगा रहे हो, आपको 10% उनको रिटर्न मतलब इंटरेस्ट पे करना ही पड़ेगा, तो वो आपकी कॉस्ट ऑफ कैपिटल है। ओके, उसके बाद PVAF at 10% for five year, five year है हमारा 3.791। इसको समझते हैं थोड़ा सा, इसको समझते हैं थोड़ा सा। अब देखिए जरा ये PVAF क्या है, इसके लिए आपको एक टेबल, अ, लेके जानी पड़ेगी एग्जाम में, इसकी फोटोकॉपी करा सकते हैं आप। मैं आपको टेबल दिखा देती हूँ ये कैसे निकालते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये हमारे शिवदास सैम्पल पेपर में भी आपको मिल जाएगी, आप चेक करना। इसका मैं पेज नंबर आपको बता देती हूँ, एक सेकेंड। हाँ, तो पेज नंबर 124 पे आपको ये टेबल मिल जाएगी, तो इसको आप बेसिकली फोटोकॉपी भी करा लेना या व्हाटएवर, ये आपको टेबल लेके जानी है, ठीक है। मतलब इसकी फोटोकॉपी आपको अलाउड होएगी, ऐसा आप बोल सकते हो एग्जामिनर को, आ, मतलब जो भी इनविजिलेटर होगा। तो देखो आपको 10% 5 सालों के लिए चाहिए, ठीक है। ये हमारा समझते हैं इसको कॉन्सेप्ट को, ये हमारे 5 साल यहाँ पे कंप्लीट हो रहे हैं, ठीक है। PVAF यानी कि आपकी फुल फॉर्म क्या है PVAF की, present value of a future annuity, PVAF present value of a future annuity, okay. तो 10% वाली देखनी है ना हमको, और 5 साल तक देखनी है, तो 5 साल तक ये हमारी अमाउंट आ गई, 10 वाला परसेंट देखना है, तो ये आ गया हमारा 3.791, ये आप लोगे। ऑल राइट, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, ये वाली टेबल आपको लेके जानी है जब आप ये वाला मेथड यूज़ कर रहे हो अपना कैलकुलेट करने के लिए। ओके, चलिए देखते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो, आ, 3.791 ये हो गया आपका, और present value of, uh, annual cash inflow यानी कि ए मल्टीप्लाई बाय बी करेंगे जब हम, तो हमारा कुछ इस तरीके से अमाउंट आएगी, यानी कि ए मल्टीप्लाई बी का मतलब ये आपका ए है, ये आपका बी है, ठीक है। इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बार देखते हैं, 4 लाख को 3.791 से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, एक सेकेंड रुकिए।
तो यहाँ पे आ गए हैं हम अपनी कैलकुलेटर स्क्रीन पर। तो इस तरीके से देखो जो आपका ए अमाउंट है लाइक फोर लाख हमारा था ना कि हमको फोर लाख जो है मिलेगा पर ईयर, तो उस फोर लाख को लेना है आपने। एक सेकेंड, ये हमारा फोर लाख हो गया। और आपकी पी वी ए एफ कितनी है, three point seven nine one, right, am I right ना? ओके, तो ये आपकी अमाउंट है, राइट। तो चलते हैं अपनी स्क्रीन की तरफ। तो यहाँ पे हमको वैल्यू गिवन है पंद्रह लाख सोलह हज़ार चार सौ। तो समझ में आ गया ये कहाँ से आया। इसी तरीके से आप पाँच लाख अस्सी हज़ार को थ्री पॉइंट सेवन नाइन वन से मल्टीप्लाई कर दो, ये वाली अमाउंट आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ओके, तो आपने अब इस तरीके से इसको कैलकुलेट करना है वहाँ पे भी, जब आप बेसिकली इन मेथड्स का यूज़ कर रहे हैं तो, तो आपको इन इन आइटम्स की ज़रूरत पड़ेगी। net present value आप कैसे निकालते हो, net present value आप कैसे निकालते हो? देखो, present value of cash inflow को आप माइनस करते हो present value of cash outflow के साथ। प्रोजेक्ट ए की बात करें तो आपका एनुअल कैश इनफ्लो कितना है, पंद्रह लाख सोलह हज़ार चार सौ है। ओके, और आप लगा कितना रहे हो, आप बारह लाख रुपए लगा रहे हो, यानी कि आपका net present value जो इसमें आएगा वो आएगा तीन लाख सोलह हज़ार चार सौ रुपये। वहीं अगर हम बात करें प्रोजेक्ट बी की तो इसका अमाउंट आ रहा है इक्कीस lakh ninety eight thousand seven hundred eighty में से आप जितना भी लगा रहे हो एटीन लाख वो माइनस कर देना, तो ये इसका net present value आ गया। ओके, तो ये हमारा net present value का निकल करके आया कि प्रोजेक्ट ए की net present value और प्रोजेक्ट बी की net present value क्या है। profitability index method में हम cash inflow, present value of cash inflow लेते हैं और present value of cash outflow को लेते हैं और दोनों को डिवाइड करते हैं। यहाँ पे हम क्या कर रहे थे, माइनस कर रहे थे, और profitability index में हम क्या कर रहे हैं, हम डिवाइड कर रहे हैं। ध्यान रखना है दोनों ही सेम चीजें, इनफ्लो, ये इनफ्लो है, ये आउटफ्लो है। यहाँ हम इनफ्लो में से आउटफ्लो को माइनस कर रहे हैं और यहाँ पे हम डिवाइड कर रहे हैं, कुछ नहीं है, ठीक है। तो पंद्रह लाख सोलह हज़ार चार सौ को आपने जब बारह लाख से डिवाइड किया तो one point two six four आ गया, और इसी तरीके से इसको डिवाइड किया तो one point two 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 आ गया। ओके, तो ये आपका प्रॉफिटेबिलिटी पी आई आएगा, profitability index. तो डिसीजन क्या आया, डिसीजन क्या आया कि NPV के बेस पे अगर आप सिलेक्ट कर रहे हो, net present value बेस पे आप सिलेक्ट कर रहे हो, तो आपको प्रोजेक्ट बी को सिलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि प्रोजेक्ट बी आपको ज़्यादा रिटर्न दे रहा है, राइट, ए से, ठीक है, ज़्यादा यही है ना। तो NPV मेथड के बेस पे आपको ये लेना चाहिए, और पीआई के बेसिस पे आपका जो ज़्यादा आ रहा है वो ये आ रहा है, तो पीआई के बेसिस पे आपको प्रोजेक्ट ए को चूज़ करना चाहिए। अब वो फाइनेंशियल मैनेजर की सरदर्दी है कि वो किस मेथड को प्रेफरेंस देता है और किस मेथड के बेस पे अपना डिसीजन लेता है। तो ये थे हमारे you know capital budgeting techniques. I hope बिल्कुल क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much.